मेरे लिए ये बहुत ही गौरव और गर्व का क्षण है कि आज मैं भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण किया हूँ। इसके लिए सबसे पहले तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी को, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय नड्डा जी को, गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी को और जिनके हाथों से आज मैंने सदस्यता ग्रहण किया आदरणीय धर्मेंद्र प्रधान जी के प्रति आभार प्रकट करता हूं कि मुझे आज यहाँ उन्होंने सदस्यता ग्रहण करवाया। और मैंने इसलिए अपना बताया कि गौरव की बात है कि आज आप देखिए, विश्व सबसे बड़ी आबादी का देश भारतवर्ष है, सबसे बड़ा लोकतंत्र भारतवर्ष है और इस भारतवर्ष में सबसे बड़ी जो पॉलिटिकल पार्टी है, जो राजनीतिक दल है, वो भारतीय जनता दल है, भारतीय जनता पार्टी है। और इसकी सदस्यता ग्रहण करने में सचमुच अपने आप में एक गौरव महसूस होता है। और जितनी बात कह रहे थे अभी धर्मेंद्र जी, अभी मैं सुन रहा था, रोज मैं सुनता रहता हूँ, आज भी आप सुनते रहते हैं, जो हमारे पहले नेता थे वो क्या बोलते हैं कि देश में कोई काम नहीं हो रहा है। हमने कई बार उनको आईना दिखाने की कोशिश की कि अगर कोई काम नहीं हो रहा है तो नीतीश बाबू ये बताएं कि आज भारतवर्ष दुनिया में पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, ये कैसे हुआ? ऐसे तो नहीं हुआ। आज अभी मैं आया यहां, उसके पहले मैं देखा मुंबई में उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रहा है, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, गए किस काम के लिए? जरा सोचिए कि देश कहां चला गया और Bihar आज भी कहां है। पहले क्या बात करते थे वो, जब भी उनके पास जाइए कहेंगे मैं बिल्कुल क्राइम के खिलाफ हूं, करप्शन के खिलाफ हूं। उनको सी शब्द से बड़ा प्रेम रहता है, लेकिन सी से चेयर भी होता है, तो कुर्सी के लिए ही आजकल सब काम में लगे हो। आप Bihar में चले जाइए साहब, बता रहे थे धर्मेंद्र जी कितनी मेहनत की गई थी जब 2005 में सरकार बनी थी NDA की, किस प्रकार से वहां कानून का राज स्थापित किया गया था, किस प्रकार से सब व्यवस्था की गई थी। और आज Bihar में जाइए सब तार कतार हो गया। 2005 से भी बुरी स्थिति होगी कैसे नहीं साहब? आप एक मुख्यमंत्री का नाम बता दीजिए पूरे देश में जो 3 दिन में 3 प्रदेश में है।
एक दिन उड़ीसा में, दूसरे दिन झारखंड में, तीसरे दिन महाराष्ट्र में, किस काम के लिए हैं? Bihar की जनता ने उनको मैंडेट दिया था, Bihar को विकसित प्रदेश बनाएंगे, Bihar में जो बेरोजगारी है उसको खत्म करेंगे, Bihar के जो बेरोजगार नौजवान हैं उनको नौकरी देंगे। और आप लगे हुए कहाँ हैं? कहते हैं साहब मैं तो सबकी एक एकजुटता कर रहा हूं, विपक्षी एकता कर रहा हूं। नीतीश बाबू, आप बार बार इतिहास की बात करते हैं, इतिहास भूलिए मत। हमेशा जब भी ये लोकसभा का चुनाव आता है, 2019 को याद कर लीजिए, उस समय भी साहब विपक्षी एकता की बात चली थी। 2019 में आप देखिए यूनाइटेड इंडिया करके रैली कितनी बड़ी बड़ी हुई थी, लेकिन आप क्या एकता करिएगा, आपका नेता कौन है? बिना नेता को एकता होता है क्या? नेतृत्व कौन करता है? और इस देश का जरा दुर्भाग्य देखिए साहब, जब उन्नीस सौ नवासी के बाद से देखिए 2004 तक कितने प्रधानमंत्री हुए, कितने वर्षों में देश की स्थिति क्या हो गई, देश का सोना भी बाहर गिरवी रखना पड़ा था। और आज भारत जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट है। मैंने जैसे पहले भी कहा, पांचवी आर्थिक व्यवस्था पावर है, और प्रधानमंत्री जी ने इस देश की एक पहचान दुनिया में दिया है। तो ये गौरव का सबके लिए विषय है, लेकिन किस काम में लगे हुए हैं? Bihar को आगे नहीं ले जाना है, बल्कि जो मैं बार बार कहता हूं कि लोग उनको बोल देते हैं PM, तो मैं इस बात को कहा था कि नीतीश बाबू अब PM थे, PM हैं और PM रहिएगा। लेकिन PM का मतलब क्या होता है? पी मतलब पलटी, एम मतलब मार। पहचान क्या बनी है बताइए साहब, कितने बार आपने विश्वासघात किया है। तो ऐसे साहब समाज का और देश का कल्याण नहीं होता है। तो मैंने इन सब चीज़ों के मद्देनज़र मैंने तय किया कि मैं उस पार्टी का मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष भी था। Bihar में उस पार्टी को मैंने गांव-गांव तक पहुंचाया, जितने बूथ है वहां तक पहुंचाया। आज क्या स्थिति है, सब जितने कार्यकर्ता हैं सब हमसे पूछते हैं सर कुछ निर्णय लीजिए। आज निर्णय हुआ है, आप देखिएगा Bihar में नीतीश बाबू का कुछ नहीं बचेगा जी। अपने रहेंगे, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष रहेंगे, और जिसको मैं भुंजा पार्टी कहता हूं वो रहेंगे। बाकी सारा का सारा Bihar चाहता है कि केंद्र में जिस प्रकार से आदरणीय नरेंद्र मोदी जी देश के गरीब लोगों के लिए काम कर रहे हैं, उसी प्रकार से Bihar में भी काम हो। अब वो बताते हैं कि साहब गरीबों को कोई काम नहीं होता। भाई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में तो गांव में रहता हूं, इस्तीफा देने के बाद अपने गांव में रहता हूं। किसी समाज का हो, किसी धर्म का मानने वाला हो, सबके खाते में छह हजार रुपया जा रहा है कि नहीं जा रहा है? सबको महीने में प्रति व्यक्ति पांच किलो अनाज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? ये क्या है नीतीश बाबू, ये साधारण उपलब्धि है।
तो इसलिए साथियों, इन सब चीज़ों को देखते हुए मैंने सोचा कि जब आप फिर से वहीं पहुंच गए हैं, फिर से जिनके इनका क्या था, नीतीश बाबू का पूरा का पूरा वजूद क्या था, इन्होंने संघर्ष किसके खिलाफ किया था, आरजेडी के खिलाफ, और आज उन्हीं गोद में बैठे हुए हैं और कह रहे हैं आजीवन वहीं रहना है। तो मेरे ऐसा व्यक्ति के पास आस्था क्या था। मैंने छः अगस्त को इस्तीफा दिया था और आज ग्यारह मई को मैंने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है। बस भगवान से मैं यही प्रार्थना करूंगा मुझे ताकत दें और मैं पूरी अपने सामर्थ्य के साथ इस दल की, इस देश की और प्रदेश की सेवा कर सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मित्रों, मैं भारतीय जनता पार्टी में औपचारिक रूप में आदरणीय श्री RCP Singh जी को स्वागत करता हूं। RCP Singh जी आज से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की नेतृत्व में, आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की एक कार्यकर्ता के नाते काम करेंगे। मित्रों, संजोग से मेरा भी कुछ दिन Bihar से संपर्क रहा। मैं Bihar की भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता के रूप में काम किया, जिसके बारे में संजय जी ने उल्लेख किया। Bihar में एक कानून की राज स्थापित हो, Bihar में विकास हो, Bihar में महिलाओं की सुरक्षा बढ़े, नागरिकों की सुरक्षा बढ़े, नौजवानों को अवसर मिले, इस प्रकार की राजनीतिक मुद्दे पे अटल जी के मार्गदर्शन में, स्वर्गीय जॉर्ज फर्नांडिस की मार्गदर्शन में एक राजनीतिक गठबंधन हुई थी। आज की Bihar को पटरी में रखने के लिए उस गठबंधन की बड़ी भूमिका रही। कई दिनों तक हम लोगों ने उस एक्सपेरिमेंट को चलाया, लेकिन उस एक्सपेरिमेंट को अपने निहित राजनीतिक उद्देश्य से, अपने निजी राजनीतिक एम्बिशन को चरितार्थ करने के लिए Bihar की मौजूदा मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी बार-बार उस पे पीछे से छुराघात करते रहे। तभी जब हम काम इकट्ठा करते थे, हम रामचंद्र बाबू जी से बातचीत भी करते थे। जब पहली बार भी नीतीश जी 2012 में, 12 में होगा ना, पहली बार वो छोड़े 12 में, तेरह में, तेरह में जब छोड़े तब भी रामचंद्र बाबू उनके हाथ पकड़े थे।
दो हज़ार तेरह।
ये Bihar की मैंडेट नहीं था। Bihar की विकास चाहिए, Bihar की के अंदर सुशासन चाहिए।
लेकिन अपने राजनीतिक मर्यादा में रहते हुए उन्होंने उसको संभालने का कोशिश किया था। दोबारा उस राजनीतिक मैंडेट को पुनः प्रतिष्ठित करने के लिए उन्होंने काम किया। भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय नेतृत्व की साथ वार्ता करके फिर Bihar में कानून की राज हो, सुशासन हो, उसकी प्रयास किया। केंद्र में मंत्री भी रहे। मंत्री रहने के पहले भी मैं जितना रामचंद्र बाबू को जानता हूं, कुछ विषय में रामचंद्र बाबू अपने आप एक मूल्यों के साथ खुद को बार-बार जोड़ा। संसद कई प्रकार के विचार की एक मंच होता है। मैंने रामचंद्र बाबू को भाषण करते हुए बार-बार देखा, इस देश की बुनियादी मुद्दों पे, विशेष करके किसानों के मुद्दे पे, पूर्व भारत के मुद्दे पे, देश की पिछड़े समाज की हितों की रक्षा करने के मुद्दे पे और राष्ट्रीय स्तर पे सरदार वल्लभ भाई पटेल की अस्मिता के बारे में कभी भी बात हो, कभी भी चर्चा हो, उसमें रामचंद्र बाबू मुखर होते थे। उस समय में वो दल नहीं दिखते थे, एक कॉज के साथ खुद को आइडेंटिफाई करते थे। मैं निश्चित रूप में Bihar की जो वर्तमान राजनीतिक स्थिति है और RCP Singh ji की ख्याति है, जनता दल यू को एक राजनीतिक प्रक्रिया करके आज की जो रूप उनकी है उसको खड़ा करने में RCP Singh ji की बहुत बड़ी भूमिका रही है। एक प्रकार से भारतीय जनता पार्टी की जैसे एक संगठन मंत्री की भूमिका रहती है, पीछे से चीज़ों को मजबूती से रीढ़ की हड्डी की तरफ वो उसको संभाले थे। जो Bihar में अति पिछड़ों की प्रयास चली, प्रयोग चली, उसके पीछे उनकी वैचारिक स्पष्टता के साथ उसको संगठित करने में बड़ा भूमिका रहा है। मैं Bihar में काम किया हूँ। पंचकोनिया समाज में रामचंद्र बाबू जी की पहचान और प्रवेश मैं खुद एक कार्यकर्ता रूप में जानता हूँ। अति पिछड़ों में क्या विश्वसनीयता RCP Singh ji की है मैं जानता हूँ। ऐसे एक नेता को आज प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में हमें शामिल करते हुए गौरव होता है। RCP Singh ji की Bihar में भारतीय जनता पार्टी में योगदान करना पार्टी को वहां और मजबूत करने में निश्चित रूप में मदद होगा, हम लोग सफल होंगे। मैं RCP Singh ji को पुनः BJP में स्वागत करता हूं और निश्चित रूप में उनकी सेवा पार्टी के लिए सकारात्मक रहेगी।